Hello everyone, welcome back to Jharkhand Pathshala. आज हम लोग इस वीडियो में Class 8 का Political Science का Chapter 5 न्यायपालिका से कुछ इंपॉर्टेंट MCQ Questions को डिस्कस करेंगे। अगर आपको इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट MCQ question चाहिए तो हमारे वेबसाइट www.jharkhandpathshala.com में विजिट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारतीय न्यायपालिका की विशेषता है। इसका राइट आंसर होगा यह स्वतंत्र है। क्वेश्चन नंबर 2, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? इसका राइट आंसर होगा राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 3, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में कुल कितने न्यायाधीश हैं? इसका राइट आंसर होगा 34। क्वेश्चन नंबर 4, देश के मुख्य न्यायाधीश किस अदालत के मुखिया होते हैं? इसका राइट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 5, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? इसका राइट आंसर होगा 28 जनवरी 1950। क्वेश्चन नंबर 6, दिल्ली में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? इसका राइट आंसर होगा 31 अक्टूबर 1966। क्वेश्चन नंबर 7, किन मामलों में प्राथमिकी दर्ज करवाना अनिवार्य है? इसका राइट आंसर होगा फौजदारी। क्वेश्चन नंबर 8, किस दशक में सर्वोच्च न्यायालय ने जनहित याचिका की व्यवस्था की गई थी? इसका राइट आंसर होगा 1980। क्वेश्चन नंबर 9, कितने समय बाद अदालत शांति की जमानत मंजूर कर लेती है? इसका राइट आंसर होगा 1 महीने बाद। क्वेश्चन नंबर 10, अपराध की जांच के दौरान पुलिस को क्या करने का अधिकार नहीं है? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 11, संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रत्येक नागरिक को जीवन का मौलिक अधिकार दिया गया है? इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 21। क्वेश्चन नंबर 12, कौन व्यक्ति दोषी है या नहीं यह तय करना किसका काम होता है? इसका राइट आंसर होगा न्यायाधीश का। क्वेश्चन नंबर 13, न्यायाधीश की भूमिका क्या होती है? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से कौन सा विषय फौजदारी कानून के अंतर्गत आता है?
इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंजाब और हरियाणा का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा चंडीगढ़। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर्वोच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत में न्यायपालिका का कौन सा स्तर विद्यमान है? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर एटीन, केंद्र और राज्य के बीच विवाद का निपटारा किस न्यायालय में होगा? इसका राइट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उच्च न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? इसका राइट आंसर होगा बासठ वर्ष में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, संविधान के संरक्षण का उत्तरदायित्व भारतीय संविधान में किसे सौंपा गया है? इसका राइट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उच्च न्यायालय किस स्तर पर पाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा राज्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? इसका राइट आंसर होगा पैंसठ वर्ष में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भारत में न्यायपालिका के न्यायाधीशों को हटाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा। Question number twenty four, Delhi उच्च न्यायालय का गठन कब किया गया? इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, भारत में न्यायपालिका का कार्य है? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में कौन सा विषय दीवानी कानून के अंतर्गत आता है? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किसका संबंध व्यक्ति विशेष के अधिकारों के उल्लंघन या अवहेलना से होता है?
इसका राइट आंसर होगा दीवानी कानून। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, न्यायपालिका निम्न में से कौन सा कार्य करती है? इसका राइट आंसर होगा कानूनों की रक्षा करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सर्वोच्च न्यायालय ने किस अनुच्छेद की व्याख्या करते समय जीवन के अधिकार के साथ योजना के अधिकार को भी शामिल किया? इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद इक्कीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी, आज देश भर में कितने उच्च न्यायालय हैं? इसका राइट आंसर होगा पच्चीस। Question number thirty one, Kolkata, Mumbai और चेन्नई उच्च न्यायालयों की स्थापना कब हुई थी? इसका राइट आंसर होगा अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? इसका राइट आंसर होगा छब्बीस जून उन्नीस सौ पैंतालीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? इसका राइट आंसर होगा पैंसठ वर्ष में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, प्रत्येक नागरिक को जीवन का मौलिक अधिकार किस अनुच्छेद में है? इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद इक्कीस। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, संविधान का अनुच्छेद इक्कीस प्रत्येक नागरिक को कौन सा मौलिक अधिकार प्रदान करता है? इसका राइट आंसर होगा जीवन का अधिकार। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।